Hello students, हमने अपना टॉपिक कम्प्लीट कर लिया है, तो आईए अब इस टॉपिक से रिलेटेड कुछ question answers देखते हैं। तो question number one है, शिखर किसे कहते हैं? Answer, किसी व्रिक्ष में तने से उपर का भाग शिखर कहलाता है। Question number two, वितान किसे कहते हैं? Answer, वनों में उचे पेड़ों की शाखाएं कम उचाई वाले पेड़ पौधों पर छट की तरे से प्रतीत होती हैं। इसी को वितान यानी क्यानोपी कहते हैं। Question number third, किसी वन में विभिन श्यातिच पढ़ते क्या कहलाती हैं? Answer, ये पढ़ते अधोतल कहलाती हैं। Question number four, वन की भूमी उपजाव क्यूं होती हैं? Answer, वन की भूमी इसलिए उपजाव होती हैं क्योंकि पेड़ों से गिरने वाले पत्ते, फल, फूल, इत्यादी सडगल कर हुमस में बदल जाते हैं। Question number five, अफशे की प्रक्रिया में उश्मा अफशोशत होती हैं या बाहर निकलती हैं? Answer है, अफशे के प्रक्रिया यानि डीकेइंग प्रॉसेस में उश्मा बाहर निकलती हैं। तो अब नेक्स्ट टॉपिक हम पढ़ेंगे वनो के घटक के बारे में। कर दो अब कर दोग्वें, अब जशे करें उन्हों में। सबस्ती हैं, जब लॉपिक हम जशे की और नेक्सा सुड़काओंगज़ का इंवें।